हाय गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कार के अंदर हीटर को कैसे यूज़ किया जाता है और कौन सी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो कि हम करते हैं अक्सर कार के अंदर हीटर यूज़ करने के time. So welcome to my channel guys. So start करते हैं ये वीडियो। या सो गाइस, जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हमें कार के अंदर अपने हीटर को यूज़ करना है तो सबसे पहले हमें अपने एसी यूनिट को ऑन करना होगा। ये देखिए, जैसे ही हमने अपने एसी यूनिट को ऑन किया, एसी यूनिट स्टार्ट हो चुकी है। मैं यहाँ पे एसी क्लोज कर दे रहा हूँ, एसी के सिंबल को, मींस कंप्रेसर मैंने गाड़ी का अपना बंद कर दिया है। सो, अब अगर मुझे इसको हीटिंग पे करना है सेट, तो मुझे बस सिंपली इस डायलर को राइट साइड मींस रेड वाले पोर्शन के साइड में घुमाना है। और देखिए जैसे जैसे मैं इसको घुमा रहा हूँ वैसे वैसे यहाँ पे टेम्परेचर भी चेंज हो रहा है और 32 मैक्स और उसके बाद H1। So guys, जैसे कि इसमें H1 set हो चुका है, H1 means कि अब आपकी गाड़ी हीटर मोड पे सेट हो चुकी है। अब आपकी एसी यूनिट्स जो यहाँ से फ्लो आ रहा है वो मुझे गर्म हवा का फ्लो मिल रहा है। सो गाइस, आ, जो सबसे बड़ी कॉमन मिस्टेक जो हम यूजुअली डन करते हैं कार के हीटर को यूज़ करने के दौरान में, वो ये होता है कि अक्सर लोग अपने कार के एसी को हीटर मोड पे सेट करने के बाद एसी बटन को भी ऑन कर देते हैं। का कोई भी मतलब नहीं है। कार के जब भी कार के अंदर हीटर हम यूज़ कर रहे होते हैं तो कार के कंप्रेसर का उससे कोई मतलब नहीं होता है। कार का एसी सिर्फ आपको कूल करने के लिए यूज़ हो रहा होता है। सो, हमें इस एसी बटन को यूज़ नहीं करना होता है कार के अंदर हीटर यूज़ करने के टाइम में। अब आप इसका रीज़न ज़रूर पूछना चाहेंगे कि ऐसा क्यों, तो रीज़न इसका ये है कि जब भी हमें कार के अंदर ठंडी हवा चाहिए होती है तो उसके लिए हमारी कार में एसी कंप्रेसर को लगाया जाता है, जिस कंप्रेसर को हम इस बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। जब भी हमें कूल एयर चाहिए होती है तो हम इसको ऑन करते हैं और हमें कार की यूनिट ठंडी हवा देती है। बट जब हम हीटर यूज़ करते हैं तो हीटर के दौरान हमारी कार में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक हीटर नहीं सेट होता है। हमारी कार जो हीटिंग जो कैबिन के अंदर देती है, जो भी एसी यूनिट जो गर्म हवा फ्लो करता है, वो बेसिकली इंजन की हीटिंग के हीटिंग से करता है। जितना जि, जैसे आपका इंजन एक ऑपरेटिंग टेम्परेचर जो कि यूजुअली 80 टू 85 डिग्री सेल्सियस पे सेट होता है इंजन का, उस पे पहुंचता है, आपको आपको गर्म हवा आपके कैबिन में मिलना स्टार्ट हो जाती है। आपका एसी यूनिट गर्म हवा फ्लो करना स्टार्ट कर देता है। यूजुअली आपका जो हीटर होता है कार का, वो आपके इंजन की गर्मी पे ही चलता है। मींस कि आपका इंजन जब एक ऑपरेटिंग टेम्परेचर पे पहुंच जाता है तो कार के अंदर एक कॉइल लगी होती है, उस कॉइल से इंजन का कूलेंट जो कि उसको ठंडा करने के लिए यूज़ किया जाता है, वो सेम कूलेंट उस कॉइल से भी निकलता है जो कि आपके इस डैशबोर्ड के नीचे लगी होती है।
सो, जैसे ही हम अपने कार के एसी को हीटर पे सेट करते हैं वो कूलेंट वो फ्लैप एक्टिवेट हो जाता है और आपके आपका जो एयर होती है कैबिन की उसको उस के उस कॉइल के थ्रू पास करना स्टार्ट कर देता है जिस आपकी हवा गर्म की हीट हीट होना स्टार्ट हो जाती है। सो गाइज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि कार के अंदर हीटर यूज़ करने के टाइम में एसी का बटन होने ऑन होने का कोई भी नीड नहीं होती है। हम हीटर बिना एसी के बटन को ऑन करके यूज़ कर सकते हैं। सो, जो लोग भी ये मिस्टेक कर रहे हैं कि कार को हीटर पे हीटिंग मोड पे सेट करके मींस हीटर यूज़ करने के टाइम भी एसी का बटन ऑन रखते हैं सो, उनको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो ऐसा ना करें। इससे बस आपकी गाड़ी के कंप्रेसर ऑन रहेगा और आपकी फ्यूल एफिशिएंसी कम होगी और आपका इससे हीटर से कोई भी इसका मतलब नहीं है। सो गाइज I think आपको पता चल गया होगा कि कार के अंदर हमें हीटर को कैसे यूज़ करना है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.